नमस्कार, मैं रमाशंकर राय UPSC हिंदी के इस प्लेटफार्म पे आधुनिक भारत के लिए समाचार पत्र एवं पत्रिकाओं एवं पुस्तकों से संबंधित जो सेशन है उसके में उसमें आपका मैं स्वागत करता हूं। और इससे पहले दो वीडियो जा चुके हैं, जस्ट आधुनिक भारत के तो तीन वैल्यू एडेड वीडियो पहले से, उसके बाद एक जिसमें PYQ डिस्कस किया गया है और कांग्रेस पूर्ववर्ती राजनीतिक संस्थाएं डिस्कस की गई हैं, वो जा चुका है। उसके बाद समाचार पत्र पत्रिकाओं से पहले शिक्षा में प्रेस का विकास भी जा चुका है और कांग्रेस के महत्वपूर्ण सेशन से वो जा चुके हैं। समाचार पत्र और पत्रिकाओं का ये सेशन, इसके बाद गवर्नर जनरल एवं वायसराय का जो एक पूरी वीडियो है वो जाएगी। तो इस वीडियो में आपका स्वागत है। और तो इसके बाद हम ये शुरू करते हैं कि समाचार पत्र कौन-कौन से थे, इनका कौन-कौन सी क्रोनोलॉजी थी, इसका प्रकाशन कब आरंभ हुआ, इसमें इसका संपादक कौन-कौन रहे हैं या इसके मालिक कौन रहे हैं। ये प्रयास किया गया है कि अलग-अलग नोट्स से या अलग-अलग बुक से एक साथ चीज़ों को इस तरह कंसोलिडेट किया जाए कि आपको फिर दूसरी जगह ना जाना पड़े इससे संबंधित किसी फैक्ट्स के लिए या किसी और जानकारी के लिए। ये चीज़ें काफ़ी रहें कि इससे आपके प्रीलिम्स में दिक्कत ना हो और एक ही जगह पे एक होता है ना वन स्टॉप सॉल्यूशन, ऐसा प्रयास किया गया है कि आपके लिए समाचार एवं पत्र एवं पत्रिकाओं का वन स्टॉप सॉल्यूशन बन पाए। तो बंगाल गजट के बारे में हम लोग प्रेस के विकास में डिस्कस किए थे कि 1780 में जेम्स अगस्टस हिक्की आयरिश थे, इन्होंने पहला जो पत्र माना जाता है तो कलकत्ता जनरल विज्ञापनदाता भी कहा जाता है, बंगाल गजट था। फिर मद्रास कुरियर आया मद्रास में सत्रह सौ चौरासी में, तो यह मद्रास से पहला समाचार पत्र था, मद्रास कुरियर, ठीक है। फिर आते हैं इंडिया गजट, ये कलकत्ता से निकला सत्रह सौ सतासी में, हेनरी विवियन डेरिजियो इससे जुड़े थे। यही इसका महत्व है। इंडिया गजट का महत्व क्या है कि हेनरी विवियन डेरिजियो यंग बंगाल आंदोलन के प्रणेता थे, ये इंडिया गजट से जुड़े हुए थे। अगली बात आते हैं बॉम्बे हेराल्ड। यह बॉम्बे का पहला समाचार पत्र था, बॉम्बे से निकला सत्रह सौ नवासी में। फिर आते हैं इंडियन हेराल्ड। बॉम्बे हेराल्ड के बाद इंडियन हेराल्ड मद्रास में था और सत्रह सौ पंचानवे में इसकी शुरुआत आर विलियम्स द्वारा की गई और हम्फ्रेस द्वारा प्रकाशन किया गया। मतलब शुरू किया आर विलियम्स ने और हम्फ्रेस ने प्रकाशित किया। फिर जो कल हम लोग प्रेस के विकास में एक चर्चा किए थे कि बंगाली, प्रथम बंगाली पत्र को लेके एक जो डिस्कशन है वो है दिग्दर्शन और बंगाल गजट। ये बंगाल गजट एक दूसरा भी था और बंगाल गजट ये बंगाली समाचार पत्र, ये बंगाल गजट देखिए ये भी बंगाल गजट है, लेकिन ये इंग्लिश में था, जेम्स अगस्टस हिक्की का। और जो ये बंगाल गजट है यह प्रथम बंगाली समाचार पत्र था और हरिश्चंद्र रे ने इसका संपादन किया था। ये अंतर है और यह अठारह सौ अट्ठारह में हुआ था। और जो दिग्दर्शन है ये प्रथम बंगाली मासिक था, ये कलकत्ता से प्रकाशित हुआ था, अट्ठारह सौ अट्ठारह में इसका भी प्रकाशन हुआ था मार्शमैन द्वारा। तो क्यों बंगाल गजट बंगाली वाले को प्रथम समाचार पत्र मानते हैं? क्योंकि ये साफ साफ लिखा है कि बंगाली मासिक था, मंथली था दिग्दर्शन। तो मंथली पीरियोडिकल्स होती हैं, पीरियोडिकल्स मतलब जो मैगजीन्स होती हैं वो उसमें आता है, तो दिग्दर्शन मैगजीन में आ गया था, इस वजह से बंगाल गजट को पहला बंगाली समाचार पत्र कहते हैं। दोनों अट्ठारह सौ अट्ठारह में प्रकाशित हुए थे। ये जोशुआ मार्शमैन के लड़के थे, एक मार्शमैन करके नाम का नहीं याद आ रहा, जोशुआ मार्शमैन के बच्चे थे मार्शमैन, उन, उन्होंने इसका प्रशासन किया, प्रकाशन किया था दिग्दर्शन का। फिर अगला जो आता है वह है संवाद कौमुदी, इसकी भी चर्चा हम लोग कर चुके थे। ये बंगाली साप्ताहिक है, बंगाली साप्ताहिक, और 1831 में कलकत्ता से प्रकाशन किया था रा, राजा राम मोहन राय ने। इन्होंने ही ब्राह्मणिकल मैगजीन 1822 में, ब्राह्मणिकल मैगजीन 1821 में, ब्राह्मणिकल मैगजीन भी 1821 में हुई थी, 1821 में ब्राह्मणिकल मैगजीन भी अंग्रेजी में प्रकाशित की गई थी, और ब्राह्मणिकल मैगजीन अंग्रेजी में थी और संवाद कौमुदी बंगाली में था। फिर आता मिरातुल अखबार। तो मिरातुल अखबार पहली फारसी पत्रिका थी, कलकत्ता से निकली अप्रैल 1822 में और राजा राम मोहन राय द्वारा। ठीक है। फिर आता है जामे जहाँ नुमा, जामे जमा, जामे जहाँ नुमा, यह उर्दू में पहला समाचार पत्र था और कलकत्ता से ये भी निकला मार्च 1822 में, और इसके जो संपादक थे हरिहर दत्त, फर्म अंग्रेजी थी, जो जो संपादक थे वो हरिहर दत्त थे। तो ये ध्यान रखेंगे हरिहर दत्त के बारे में कि जो जामे जहाँ नुमा उर्दू में पहला समाचार पत्र था वो हरिहर दत्त ने प्रकाशित किया था। फिर आता है बंगदूत। बंगदूत था, ये चार भाषाओं में, ये महत्वपूर्ण है तो ध्यान रखिएगा। बंगदूत चार भाषाओं में, चार भाषाओं में साप्ताहिक प्रकाशित होता था, अंग्रेजी में, बंगाली में, फारसी में और हिंदी में। तो अंग्रेजी, हिंदी, फारसी और बंगाली में बंगदूत प्रकाशित होता था कलकत्ता से 1822 में। राजा राम राम मोहन राय, द्वारकानाथ टैगोर और अन्य मिलके इसको इसका प्रकाशन करते थे। तो बंगदूत के बारे में आप ध्यान रखिएगा, राजा राम मोहन राय, द्वारका द्वारकानाथ टैगोर इत्यादि से जुड़े हुए थे। फिर ये देखिए महत्वपूर्ण चीज़, Henry Vivian Derozio, Henry Vivian Derozio, East Indian Dainik, daily East Indian Dainik समाचार पत्र जो है वो हेनरी विवियन डेरोजियो द्वारा नाइनटीन सेंचुरी में प्रकाशित किया गया। ये ध्यान रखेंगे, हेनरी विवियन डेरोजियो का था। कुछ और महत्वपूर्ण समाचार पत्र हैं जिनको इन बिटवीन हम लोग देख लेते हैं। ये टाइमिंग से नहीं लगे हैं, लेकिन इसके कौन किसका किया है इसके बारे में हम लोग को थोड़ी थोड़ी जानकारी होनी चाहिए, तो हम लोग यहाँ डिस्कस करते हैं। पयामे आज़ादी अजीमुल्ला खां, पयामे आज़ादी अजीमुल्ला खां का है। भारत मित्र है गणेश गणेश सावरकर का। गणेश सावरकर ने किसका संपादन किया? भारत मित्र का। आर्य दर्पण है स्वामी दयानंद का। आर्य समाज आर्य दर्पण आप मैच कर सकते हैं। और इंडिपेंडेंट है इलाहाबाद से 1919 में निकलने वाला मोतीलाल नेहरू द्वारा। तो ये सब के सब महत्वपूर्ण हैं। फिर आता है प्रताप 1913 गणेश शंकर विद्यार्थी।
और न्यू इंडिया 1914 डेली है एनी बेसेंट द्वारा। ठीक है, इसी संदर्भ में हम लोग आगे देखेंगे अगर महात्मा गांधी के सारे पत्रों को एक साथ देखा जाए तो महात्मा गांधी के कुछ पत्र पहले निकले थे। ये सब जो है उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, जो ये सब है उसके बारे में हम लोग बाद में थोड़ा डिस्कस करेंगे। सबसे पहले महात्मा गांधी के पत्रों को देख लिया जाए तो महात्मा गांधी का जो पत्र हैं वो इंडियन ओपिनियन जो है, जो 1903 पहले डरबन में आया, पहले डरबन से प्रकाशित हुआ, फिर 1904 में फिनिक्स में जो आश्रम स्थापित हुआ वहाँ से प्रकाशित होने लगा। तो इंडियन ओपिनियन जो है 1903 में डरबन से, फिर 1904 में फिनिक्स से स्थापित हुआ महात्मा गांधी द्वारा, और इसके निकाला गया महात्मा गांधी द्वारा, लेकिन इसके पहले एडिटर थे वो कौन थे? मनसुख लाल नजर। ये चार भाषाओं में, इंग्लिश में, गुजराती में, तमिल में और हिंदी में, चार भाषाओं में प्रकाशित होता था और साप्ताहिक था। तो इंडियन ओपिनियन के बारे में आप ये ध्यान रखेंगे महात्मा गांधी के पेपर में। महात्मा गांधी का दूसरा पेपर यंग इंडिया 1919 का साप्ताहिक पत्रिका थी, महात्मा गांधी ने निकाली थी यंग इंडिया। फिर महात्मा गांधी नवजीवन भी लगा निकालते हैं 1919 में, नवजीवन, ये भी साप्ताहिक था। और गांधी जी और इसके संपादक कौन थे? इंदुलाल याज्ञनिक, इंदुलाल याज्ञनिक। और नवजीवन जो पत्रिका थी ये मूलतः तो गुजराती में थी, लेकिन हिंदी और अंग्रेजी में भी प्रकाशित होती थी। तो नवजीवन जो थी वो गुजराती में थी और हिंदी अंग्रेजी में भी प्रकाशित होती थी। लेकिन जो हरिजन पत्र है उसके बारे में हम देखेंगे 1933 में निकला गांधी जी द्वारा, इंग्लिश वीकली था ये, इंग्लिश साप्ताहिक 1933 में, और महात्मा गांधी द्वारा निकला। इसका हिंदी ट्रांसलेशन जो निकलता था उसको हरिजन सेवक कहते थे और गुजराती ट्रांसलेशन को हरिजन बंधु कहते थे। तो हरिजन बंधु और हरिजन सेवक, इसको आप अपने हिसाब से याद रखेंगे कि सेवक हिंदी था और बंधु गुजराती था। जैसे मैच करना है उसको देख लीजिएगा। तो गांधी जी संबंधित ये प्रमुख समाचार पत्र थे। अब देख लेते हैं इसी बारे में बी आर अंबेडकर से संबंधित प्रमुख समाचार पत्र कौन थे। तो कुछ तो स्पष्ट आपको होगा है कि क्या लिखा हुआ है, जैसे देख लीजिए। हाँ, मूक नायक इन्होंने 1920 में निकाला, ये पाक्षिक था 15 दिन पे, ये मूलतः मराठी में था मूक नायक 1920 में, और ये पाक्षिक या 15 दिन पे निकाला जाता था मूक नायक, मूलतः मराठी में था। फिर 1927 से 29 तक, 1927 से 29 तक बहिष्कृत भारत निकाला गया, ये भी मराठी में था, ये भी पाक्षिक था उन्नीस सौ सत्ताईस उनतीस तक। फिर जो अगला पत्र है वह जनता द पीपल करके 1930 से छप्पन तक निकला, ये मराठी पहले पाक्षिक था फिर साप्ताहिक हो गया, मतलब पहले पंद्रह दिन पे निकलता था फिर हफ्ते हफ्ते निकलने लगा। जनता द पीपल करके जो बी आर अंबेडकर का पेपर था 1930 से छप्पन तक। और फिर आया प्रबुद्ध भारत जो 1956 में निकला, वो भी बी आर अंबेडकर का पेपर था। तो बी आर अंबेडकर के बारे में और गांधी जी के पत्रों के बारे में हम लोग चर्चा कर चुके हैं। कुछ और अगर पत्रों की बात की जाए तो परांजपे का काल था, परांजपे का काल था, लाला लाजपत राय का वंदे मातरम उर्दू साप्ताहिक था।
और तारकनाथ दास का था free the free Hindustan, Vancouver से निकला 1908 में द फ्री हिंदुस्तान। अब इसके बाद हम लोग फिर अपने जो मूल स्वरूप है वहाँ आ जाते हैं, जो सारणी बनी हुई है उसको देख लेते हैं। इसीलिए बोला बोला गया है कि इसको हर और भी नोट्स किताबों से इनरिच किया गया है कि एक ही जगह वन स्टॉप सॉल्यूशन के तौर पे आपके लिए ये काम करे। फिर अगर अगला देखा जाए तो बॉम्बे समाचार की बात करते हैं। ये गुजराती में पहला समाचार था, गुजराती भाषा में पहला समाचार था बॉम्बे समाचार। इसके बारे में हम लोग प्रेस के विकास में भी चर्चा कर चुके हैं। अठारह सौ बाईस में प्रकाशित हुआ और जहांगीर फरदोनजी इसके प्रकाशक थे या निकालने वाले थे। फिर अगला चलते हैं बॉम्बे टाइम्स अठारह सौ इकसठ में, और बाद में ही द टाइम्स ऑफ इंडिया हो गया। अब ध्यान रखिए इसको, क्योंकि ये द टाइम्स ऑफ इंडिया की बात हम कर रहे हैं। बॉम्बे टाइम्स अठारह सौ इकसठ वाला, बाद में द टाइम्स ऑफ इंडिया हो गया। और अट्ठारह सौ माफ अठारह सौ अड़तीस में बॉम्बे टाइम्स था, अट्ठारह सौ इकसठ के बाद ये टाइम्स ऑफ इंडिया हो गया, ठीक है। तो अड़तीस और इकसठ और द टाइम्स ऑफ इंडिया ध्यान रखना है। शुरुआत बॉम्बे में हुई, रॉबर्ट नाइट द्वारा रॉबर्ट नाइट द्वारा नींव रखी गई और थॉमस बेनेट द्वारा प्रारंभ किया गया। रॉबर्ट नाइट नींव रखे थे और थॉमस बेनेट इसको प्रारंभ किए थे। जैसे हम लोग गांधी जी के अखबारों में देखे हैं कि कहीं कहीं गांधी जी निकाल रहे हैं अखबार, लेकिन संपादक इंदुलाल याग्निक हैं, फिर कहीं मनसुख लाल नज़र हैं संपादक। तो उसी प्रकार से यहाँ थॉमस बेनेट जो हैं वो संपादक थे और रॉबर्ट नाइट नाइट ने नींव रखी थी। फिर आते हैं रास्त गोफ्तार, इसकी चर्चा हम लोग समाज सुधार आंदोलन में कर चुके हैं। रास्त गोफ्तार जो थी वो रहनुमाए मज़दयान सभा जो थी पारसियों की, दादा भाई नौरोजी और काणे, उसमें एक और काणे करके थे, उनका नाम पूरा हमको नहीं याद आ रहा है, इन्होंने मिल के निकाली थी। तो अट्ठारह सौ इक्यावन में ये निकली थी कलकत्ता से। रास्त गोफ्तार एक गुजराती पाक्षिक पत्रिका थी। फिर आता है हिंदू पैट्रियट। हिंदू पैट्रियट, इस पर हम लोग चर्चा थोड़ा डिटेल में कर चुके हैं प्रेस के विकास में, लेकिन इस पर और थोड़ा देखा जाएगा। इसके मालिक थे मालिक थे मधुसूदन रे। कौन था? मधुसूदन मधुसूदन रे। और शुरुआत में क्या था कि ये पत्रिका स्वतंत्र थी, लेकिन अंततः ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन द्वारा खरीद ली गई और अब ये अंततः भूस्वामी हितों का प्रतिनिधित्व करने लगी। ठीक है, तो इसके बाद अट्ठारह सौ तिरपन में अठारह सौ तिरपन में इसका गठन किया गया था और गिरीश चंद्र घोष एडिटर थे इसके, बाद में हरीश चंद्र मुखर्जी हो गए और अन्य एडिटरों में हिंदू पैट्रियाट के कृष्णोदास पाल थे और ईश्वरचंद्र विद्यासागर ने भी इसका संपादन किया था हिंदू पैट्रियट का। और कृष्णोदास पाल को भारतीय पत्रकारिता का राजकुमार कहा जाता है। इस वजह से भी हिंदू पैट्रियाट इंपॉर्टेंट हो जाता है कि बहुत सारे महत्वपूर्ण पत्रकारों ने इसका संपादन किया है, बहुत सारे महत्वपूर्ण व्यक्तित्वों ने इसका संपादन किया है। अंततः भले ये सिर्फ भूस्वामी हितों का प्रतिनिधित्व करता था, लेकिन अपने आप में ये काफ़ी व्यापक अखबार था और मतलब बड़ा अखबार था। अठारह सौ तिरपन का ये अखबार हिंदू पैट्रियाट।
फिर आते हैं सोम प्रकाश, कहा जाता है ईश्वरचंद्र विद्यासागर का ये अखबार है, कहा क्या जाता है, है अखबार, पहला बंगाली राजनीतिक अखबार है, ठीक है। इसमें इंडिगो मूवमेंट की बात की गई है। अब अट्ठारह सौ उनसठ साठ में इंडिगो मूवमेंट होता है, मूवमेंट इंडिगो आंदोलन, नील आंदोलन, तो अठारह सौ उनसठ में, ये अठारह सौ अंठावन में इसकी नींव रखी जाती है। कहीं कहीं माना जाता है कि सोम प्रकाश की नींव रखी गई अठारह सौ उनसठ में। तो जैसे मैंने जो देखा सोम प्रकाश के बारे में तो हमको कहीं कहीं मिला अठारह सौ उनसठ में, कहीं कहीं मिला अठारह सौ अंठावन में। इसकी मैंने पुष्टि नहीं कर पाया हूँ कि कौन सा एग्जैक्टली सही है। तो अंठावन उनसठ साथ में लिख चलते हैं। अब नील आंदोलन को ध्यान रखते हैं, सोम प्रकाश नील आंदोलन के साथ मैच कर लेते हैं। नील नील आंदोलन की इसमें को इसने समर्थित को इसने नील आंदोलन का समर्थन इस पेपर में किया गया था, तो उसके साथ इसकी टाइमलाइन में रख लेते हैं अंठावन साठ उनसठ के बीच में। अगर दोनों आ गया तो भगवान भरोसे मामला है, जिस पे मारेंगे जो सही होगा देखा जाएगा तब का तब। पहले ये देखते हैं कि इसके जो एडिटर थे वो द्वारकानाथ विद्याभूषण थे, लेकिन जो इसके संस्थापक थे ईश्वरचंद विद्यासागर। जैसे योजना तो ईश्वरचंद विद्यासागर ने बनाई। जैसे हम लोग टाइम्स ऑफ इंडिया के बारे में देख रहे हैं कि रॉबर्ट नाइट ने नींव रखी थी और थॉमस बेनेट ने इसे प्रारंभ किया था। उसी प्रकार द्वारकानाथ भूषण इसके एडिटर थे और ईश्वरचंद्र विद्यासागर ने इसकी योजना नींव बनाई थी। तो टाइम्स ऑफ इंडिया को अठारह सौ से जानते हैं, अठारह सौ इकसठ से जानते हैं, लेकिन अठारह सौ अड़तीस से इसको बॉम्बे टाइम्स के नाम से जानते थे, ठीक है। इसी प्रकार अगले प्रश्न पे, अगले पे, पेपर से चलते हैं। तो इंडियन मिरर नामक अखबार था, आ, क्या नाम था? इंडियन मिरर। पहले पाक्षिक था, बाद में डेली इंग्लिश हो गया। पहले पंद्रह दिन पे निकलता था, बाद में डेली इंग्लिश न्यूज़पेपर के तौर पे निकलने लगा। इसके, इसकी जो अट्ठारह सौ इकसठ में मनमोहन घोष और देवेंद्र नाथ टैगोर ने इसकी स्थापना की थी इंडियन मिरर की। तो ये ध्यान रखिएगा, देवेंद्र नाथ टैगोर एवं मनमोहन घोष दोनों लोग थे। बाद में एन एन सेन, नरेंद्रनाथ सेन संपादक एवं बाद में एन एन सेन ने इंडियन मिरर को खरीद लिया। जैसे शुरुआत किया देवेंद्र नाथ टैगोर और मनमोहन घोष ने, ठीक है, और बाद में इसके संपादक बने नरेंद्रनाथ सेन, लेकिन बाद में संपादक थे तो उन्होंने पेपर को खरीद भी लिया, नरेंद्रनाथ सेन और केशव चंद्र सेन। तो वस्तुतः हम लोग देख रहे हैं कि हिंदी पेट्रियाट, पेट्रियाट इसलिए, हिंदू पेट्रियाट जो पेपर इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि उससे जुड़े लोग थे वो महत्वपूर्ण थे। उसी प्रकार से इंडियन मिरर जो पेपर है ये इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि जो समय के साथ उससे लोग जुड़े वो सब मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी अपने टाइम में थे। तो जैसे देवेंद्रनाथ टैगोर हो गए, मनमोहन घोष हो गए, और फिर नरेंद्रनाथ सेन हो गए, केशव चंद्र सेन हो गए, सब इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ थे। तो इनसे संबंधित जो पेपर हो जाएगा वो भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। पहले पंद्रह दिन पे छपता था, बाद में डेली निकलने लगा इंग्लिश में। फिर एक नेशनल पेपर करके था, कलकत्ता से निकलता था अठारह सौ पैंसठ में, देवेंद्रनाथ टैगोर। देवेंद्रनाथ टैगोर के दो पेपर दिखते हैं साथ में, तो उसको हम लोग थोड़ा ध्यान रख लेंगे, Indian mirror, national paper. Amrit Bazar Patrika, इस पर काफ़ी हम लोग चर्चा कर चुके हैं। अठारह सौ अड़सठ से निकली, शिशिर कुमार घोष द्वारा, जिसने इंडियन लीग की स्थापना की थी शिशिर कुमार घोष ने।
इंडियन लीग की स्थापना। और मोतीलाल घोष और शिशिर कुमार घोष ने मिलकर क्या किया था? अमृत बाजार पत्रिका की शुरुआत की थी जेसोर जिला में अठारह सौ अड़सठ में। जब अठारह सौ अठहत्तर में वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट आया तो इसने रातों रात अपनी भाषा बंगाली से बदल के अंग्रेजी कर ली, जिससे कि इस पर वर्नाक्यूलर एक्ट एक्ट लग ही नहीं पाया। तो इस तरीके से ये इंपॉर्टेंट है। और एक इसके साथ फैक्ट और है कि अठारह सौ अंठावन में जब ये गठित, अठारह सौ अड़सठ में जब ये गठित हुई थी तो जो दक्कन दंगों के दौरान इसने आ, नहीं अमृत बाजार पत्रिका के बारे में ये नहीं, अमृत अमृत बाजार पत्रिका से ये फैक्ट रिलेटेड नहीं है। ठीक है, आगे चलते हैं। मद्रास मेल पहला भारतीय संध्या समाचार पत्र था मद्रास मेल, कलकत्ता से अठारह सौ अड़सठ में। बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, मतलब ऐसे देखने के लिए देख लिया जाए। फिर बंग दर्शन है, बंगाली में कलकत्ता में बंकिम चंद्र चटर्जी का, चटर चटर्जी जी को जानते होंगे, जिनके साथ बंकिम बंग बंकिम बंग क्या बंकिम बंग दर्शन बंकिम चंद्र चटर्जी। फिर आता है इंडियन स्टेट्समैन, ये भी महत्वपूर्ण अखबार है। बाद में केवल द स्टेट्समैन या दी स्टेट्समैन के नाम से, इंडियन स्टेट्समैन या दी स्टेट्समैन के नाम से ये जाना जाने लगा। 1875 में रॉबर्ट नाइट, रॉबर्ट नाइट महत्वपूर्ण है, याद आए इससे पहले टाइम्स ऑफ इंडिया, बॉम्बे मतलब बॉम्बे टाइम्स का, फिर इंडियन स्टेट्समैन का 1875 में, तो रॉबर्ट नाइट इस वजह से महत्वपूर्ण हो गए। फिर आता है द हिंदू, जो आज UPSC के लिए लाइफ लाइन मानी जाती है, द हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस, अपने अपना व्यू है, कोई कभी नहीं पढ़ता फिर भी बन जाता है। खैर, द हिंदू साप्ताहिक के रूप में प्रारंभ हुआ था द हिंदू भी, मद्रास में 1878 में जी एस अय्यर, वी वीर राघवाचारी और सुब्बा राव पंडित। वीर राघवाचारी के बारे में हमको पता ही होगा, नागपुर अधिवेशन के अध्यक्ष थे वीर राघवाचारी, और सुब्बा राव भी थे और जी एस अय्यर भी थे द हिंदू से जुड़े हुए। पहले साप्ताहिक रूप में प्रारंभ हुआ, बाद में डेली हो गया, daily English. The Tribune, the Tribune ये लाहौर में प्रारंभ हुआ और अठारह सौ इक्यासी में दयाल सिंह मजीठिया द्वारा। किसके द्वारा? दयाल सिंह मजीठिया द्वारा। तिलक की बात कर लेते हैं, तिलक के पत्रों की बात कर लेते हैं, तो जो मराठा पत्र था वो अंग्रेजी में था। ये अपोजिट देखिए, जो मराठा है वो है इंग्लिश में और जो केसरी है वो है मराठी में। तो बस इतना ध्यान रखा है, जो मराठा है वो मराठी में नहीं है, तो मराठा अंग्रेजी साप्ताहिक हो जाएगा, अंग्रेजी साप्ताहिक, और मराठी केसरी मराठी दैनिक। इन दोनों इन इनकी शुरुआत कब हुई थी? अठारह सौ इक्यासी में हुई थी। और इसका जो एक खास फैक्ट है वो ये है कि जी जी आगरकर और केलकर ये दोनों तिलक के पहले, तिलक को इन्होंने प्रिसाइड किया था, तिलक के पहले ये इस पत्र के संपादक रह रह चुके थे। तो इस पत्र से कौन-कौन और लोग जुड़े रहे? एक चिपलूणकर भी जुड़े थे, आगरकर भी जुड़े थे, तिलक भी जुड़े थे। और जो तिलक थे उनसे पहले आगरकर और केलकर इसके संपादक रह चुके थे।
फिर आते हैं स्वदेश मित्रन, हम लोग अभी चर्चा किए थे ना, भारत में प्रकाशित प्रथम तमिल न्यूज़पेपर स्वदेश मित्रन की चर्चा किए थे पिछले जो नोट्स में हम लोग प्रेस के विकास में देखे थे। मद्रास से निकला है ये अट्ठारह सौ बयासी में। G S Iyer Subramaniam, G S Subramaniam Iyer, G S Iyer जिनकी चर्चा हम लोग द हिंदू में भी किए हैं, द हिंदू में जी एस अय्यर की बात की है ना, वही जी एस अय्यर ये स्वदेश मित्रम भारतीय भारत में प्रकाशित पहला तमिल न्यूज़पेपर में भी जी एस अय्यर थे और टी एन विश्वनाथन थे। कौन था? टी एन विश्वनाथन भी थे और जी एस अय्यर भी थे अठारह सौ बयासी में। परिदर्शक आता है, विपिन चंद्रपाल का पेपर है अठारह सौ छियासी, बस विपिन चंद्रपाल के लिए याद रख सकते हैं। जुगांतर, जुगांतर लगभग लोगों को पता होगा, बारिंद्र कुमार घोष, अवनीश, अविनाश भट्टाचार्य और भूपेंद्रनाथ दत्त। भूपेंद्रनाथ दत्त, बारिंद्र कुमार घोष और अविनाश भट्टाचार्य, इन तीनों ने मिलकर निकाला था जुगांतर पत्र 1906 में। स्वदेशी आंदोलन चर्चा कर रहे हैं, स्वदेशी आंदोलन के दौरान की बात है ये, अनुशीलन समिति की बात है ये, ठीक है। इसी प्रकार संध्या जो पत्र है ये निकलता था संध्या बंगाल से 1906 में ब्रह्माबंध उपाध्याय द्वारा, ठीक है। इसी प्रकार कल था पेपर, और इसी संबंध में इंडियन सोशियोलॉजिस्ट, इंडियन सोशियोलॉजिस्ट नामक पेपर था, लंदन से निकलता था 1905 में श्यामजी कृष्ण वर्मा द्वारा, क्योंकि इन्होंने ही 1905 में इंडिया हाउस, इंडिया हाउस की स्थापना की थी। कहाँ पे की थी? लंदन में की थी। तो श्यामजी कृष्ण वर्मा ने 1905 में इंडिया हाउस की स्थापना की थी लंदन में, और लंदन में ही 1905 में इन्होंने पत्र निकाला इंडियन सोशियोलॉजिस्ट, ठीक है। अब चूंकि श्यामजी कृष्ण वर्मा की बात करेंगे तो हम लोग मैडम भिकाजी कामा को क्यों भूलें, तो मैडम भिकाजी कामा ने पेरिस में पत्र निकाला वंदे मातरम। कौन सा? वंदे मातरम। इसी प्रकार वीरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय ने, किसने? वीरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय ने बर्लिन में पत्र निकाला तलवार। कौन सा? तलवार। फिर आते हैं गदर नामक पत्र, ठीक है, ये तो लगभग लोग जानते हैं, गदर की क्रांति जो भी इतिहास पढ़ रहे हैं थोड़े बहुत, तो गदर नामक जो पत्र था वो सैन फ्रांसिस्को अमेरिका से निकाला गया, और गदर पार्टी जो लाला हरदयाल थे इन्होंने इसको निकाल निकाल निकाला था, निकलवाया था। अब कुछ और महत्वपूर्ण पत्रों को देख लेते हैं यहाँ पे, जैसे द सोशलिस्ट ऐसे डांगे, ऐसे श्रीपद अमृत डांगे, ऐसे डांगे श्रीपद अमृत डांगे, ये कम्युनिस्ट थे भारत के, और द सोशलिस्ट नामक इन्होंने पत्र निकाला था। इन्होंने एक पंपलेट भी बनाया था, गांधी बनाम लेनिन का नाम का पंपलेट भी बनाया था। मौलाना आज़ाद के पत्रों की चर्चा हम लोग कर चुके थे पिछली बार प्रेस के विकास में, लेकिन देख लेते हैं। अल हिलाल 1912 और अल बिलाग 1913। अल हिलाल भी उर्दू, अल बिलाग भी उर्दू में। नवयुग था, नवयुग है मुजफ्फर अहमद बंगाल से निकला था, नवयुग नामक पत्र मुजफ्फर अहमद बंगाल द्वारा निकाला गया था। और इंकलाब पंजाब से निकला था गुलाम हुसैन द्वारा, और कर्मवीर 1920 में निकला था माखनलाल चतुर्वेदी द्वारा। कर्मवीर के बारे में आपको पता होगा। मौलाना मोहम्मद अली जौ, अली जौहर, अली बंधुओं में एक, इन्होंने कामरेड 1911 से 14 इंग्लिश वीकली निकाला और हमदर्द 1913 में उर्दू में निकाला। और कुछ पत्रों की ओर चर्चा करें तो प्रबुद्ध भारत अट्ठारह सौ छियानवे, एक प्रबुद्ध भारत निकलता है बी आर अम्बेडकर निकालते हैं अट्ठारह सौ छप उन्नीस सौ छप्पन में। वो नहीं, ये दूसरा प्रबुद्ध भारत है, इंग्लिश मंथली जर्नल है, इंग्लिश मंथली जर्नल है अट्ठारह सौ छियानवे में। इस पेपर के प्रणेता हैं स्वामी विवेकानंद। लेकिन और कौन संपादक मंडल में और कौन लोग जुड़े हुए हैं? P Ayyar Swami, B R Rajam Iyer, P Ayyar Swami, B R Rajam Iyer, G G Narasimha Rao, G G Narasimhacharya और B V Kameshwar Iyer. Iyer Iyer Iyer, तीन लोग अय्यर हैं, एक नरसिम्हाचार्य हैं। अब जैसे याद हो या पढ़ने से एक बार क्लिक कर जाए एग्जाम में तो काम बन जाएगा, बाकी सब भगवान भरोसे, कोई बात नहीं है। मद्रास से निकला। उद्बोधन पत्रिका अट्ठारह सौ निन्यानवे में बंगाली में स्वामी विवेकानंद ने निकाली। एडिटर इसके थे त्रिगुणातीतानंद। स्वामी विवेकानंद की पत्रिका है कौन सी? उद्बोधन पत्रिका अट्ठारह सौ निन्यानवे में बंगाली भाषा है और इसके एडिटर हैं त्रिगुणातीतानंद। तो ये इस सेंस में हम लोग देख लिए, इस पेपर के बारे में देख लिए, ये भी हम लोग देख चुके हैं। अब चलते हैं जो बची हुई ये लिस्ट है पत्रिकाओं की, चार देखते हैं और बुक सबसे लास्ट में देखेंगे। सबसे पहले देखा जाए तो बॉम्बे क्रॉनिकल, ये दैनिक है, बॉम्बे से निकला 1913 में, फिरोज शाह मेहता निकालते हैं। फिरोज शाह मेहता इससे पहले एक और पेपर निकालते हैं, जाके देखिए पहले पेज पे था, एक बार देख के बताइएगा कौन सा पेपर है। फिर द हिंदुस्तान टाइम्स, जिसकी चर्चा हम लोग पिछले प्रेस के विकास में किए हैं, लेकिन यहाँ कायदे से हम लोग देखते हैं। द हिंदुस्तान टाइम्स जो पेपर था, यह अकाली आंदोलन के दौरान इसकी नींव रखी गई थी सुंदर सिंह लायलपुरी द्वारा। अकाली थे सुंदर सिंह लायलपुरी, और इसका उद्घाटन जो किया था ना वो गांधी जी ने किया था। तो इसी इस वजह से भी ये महत्वपूर्ण हो जाता है पेपर। तो हिंदुस्तान टाइम्स जो है उस, उसके जो संस्थापक थे सुंदर सिंह लायलपुरी, शुरुआत में इन्होंने इसकी स्थापना की थी और इस पेपर का जो स्थापना उद्घाटन था समारोह, उसके उद्घाटन किए थे गांधी जी ने। 1924 में स्थापित हुआ था ये, और बाद में मदन मोहन मालवीय ने इस पेपर को खरीद लिया, ये ध्यान रखिएगा। और जब मदन मोहन मालवीय ने खरीद लिया, 1928 से संपादक नियुक्त हुए के एम पडिक्कर। कौन नियुक्त हुआ? 1928 से संपादक नियुक्त हुए के एम पडिक्कर, और देवदास गांधी ने भी इस पत्र का संपादन किया कालांतर में। तो के एम पडिक्कर भी संपादक थे, देवदास गांधी भी संपादक रहे हैं, और ट्रिपल एम का ये पेपर था मदन मोहन मालवीय का। उससे पहले जो था ये अकाली सुंदर सिंह लायलपुरी का था, इसका उद्घाटन किया था गांधी जी ने। तो ये पूरी कहानी हिंदुस्तान टाइम्स की है। बहिष्कृत भारत के बारे में मराठी पाक्षिक के पाक्षिक के बारे में हम लोग चर्चा कर चुके हैं, आप पीछे जाके देखिएगा वीडियो में, चार पेपर हम लोग डिस्कस किए हैं बी आर अम्बेडकर के एक साथ। फिर आता है कुड़ियारासु, तमिल आत्मसम्मान आंदोलन की बात करते हुए जो हम लोग चर्चा कर रहे थे ई वी रामास्वामी नायकर पेरियार की, तो हम लोग देखे थे कि पेरियार जी ने आत्मसम्मान आंदोलन के दौरान कुड़ी आरासू नामक एक पत्रिका निकाली थी, ठीक है। फिर क्रांति नामक पत्र था जो कि 1927 में निकाला गया महाराष्ट्र से, S S Mirajkar, K N Joglekar और एस वी घाटे। तो नाम ये महत्वपूर्ण है, इसको थोड़ा देख सकते हैं। Kranti S S Mirajkar, K N Joglekar और एस वी घाटे, 1927 महाराष्ट्र। एक बंदी जीवन आता है तो सचिंद्र चंद्र सान्याल, ये पुस्तक है बंदी जीवन। नेशनल हेराल्ड पत्र है 1938 में जवाहरलाल नेहरू द्वारा नेशनल हेराल्ड। अब ये भी ध्यान रख सकते हैं, 1938 में जवाहरलाल नेहरू नेशनल हेराल्ड। एक और महत्वपूर्ण सूचना है कि अभी हम लोग बात कर रहे हैं सिर्फ पत्रों के बारे में, तो न्यूज़पेपर एजेंसियों के बारे में हम लोग कम बात किए हैं। तो भारत की जो पहली न्यूज़पेपर एजेंसी यहाँ पे थी वो एपीआई थी। कौन थी? API, Associated Press of India, API, ये हुई थी 1905 में। ये सरकारी टाइप की थी, मतलब सरकारी नहीं थी उस समय की, लेकिन ये जैसे जिसमें न्यूज़ सप्लाई होती थी वो राष्ट्रवादी खबरों का सब उस प्रकार प्रकार से उसमें कवरेज नहीं होता था। तो इस समस्या से निजात पाने के लिए एस सदानंद नामक आदमी ने, एस सदानंद जी ने फ्री प्रेस ऑफ इंडिया की स्थापना की 1920 के दशक में, और शायद माना जाता है कि 1924-25 में इन्होंने स्थापना की। इसका भी एग्जैक्ट क्लियर टाइम नहीं मिल पाया, हर जगह ऐसे दिया रहता है कि नाइनटीन ट्वेंटीज़ में, लेकिन ऐसा पता चला कि उन्नीस सौ चौबीस पच्चीस पच्चीस के दौरान इन्होंने स्थापना की थी फ्री प्रेस ऑफ इंडिया नामक न्यूज एजेंसी की। न्यूज़पेपर न्यूज एजेंसी में अंतर ये है कि न्यूज एजेंसी जो होती हैं वो अलग अलग जगहों से खबरें ले आती हैं और उन खबरों को जो समाचार पत्र हैं वो खरीदते हैं। तो न्यूज एजेंसी डायरेक्ट खबरों से जुड़ी होती हैं, समाचार पत्र उन खबरों को प्रकाशित करते हैं। उन न्यूज एजेंसी का नाम देने के साथ किनारे आप देखेंगे जैसे पीटीआई लिखा रहता है, पीआईबी लिखा रहता है, तो एजेंसी के साथ वैसा नाम देते हैं। उसी तरह जो PTI press trust of trust press trust of India की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सैंतालीस में। कब? उन्नीस सौ सैंतालीस में। तो प्रेस के विकास में ये भी दो पॉइंट इंपॉर्टेंट है। <clears throat> क्या हुआ था कि 1920 में इन्होंने उन्नीस सौ बीस के दशक में जब उन्नीस सौ चौबीस पच्चीस में इन्होंने press free press of India की स्थापना की, जो कि न्यूज एजेंसी थी। इसकी खासियत ये थी कि भारतीय राष्ट्रवाद की समर्थक न्यूज एजेंसी थी। कि भारतीय राष्ट्रवादी जो खबरें होती थी उनको उनको भी प्रायोरिटी से लेके आती थी, उनका प्रकाशन करवाती थी। इस वजह से भी ये महत्वपूर्ण है। और किसी भी भारतीय द्वारा प्रबंधित एवं मालिकाना हक वाली प्रथम न्यूज एजेंसी कौन सी है? फ्री प्रेस इंडिया। इस वजह से ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। लेकिन इसके बाद 1928 में सदानंद जी ने इसी संदर्भ में फ्री प्रेस जर्नल नामक इंग्लिश न्यूज़पेपर भी लेके आते हैं। तो दो चीज़ें ध्यान रखिएगा एस सदानंद जी के बारे में, महत्वपूर्ण पक्ष है। समाचार पत्र सब लोग प्रकाशित कर रहे थे, लेकिन न्यूज एजेंसी के बारे में सोचना बड़ी बात है, क्योंकि उसमें बड़ा पैसा लगता है और डूबने के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं, स्पेशली जब आप राष्ट्रवादी खबरों को प्रकाशित करें, ठीक है। तो फिर कुछ और पॉइंट्स पे चलते हैं जो लोग छोड़ गए थे शुरुआत में। अरविंदो घोष के महत्वपूर्ण पत्र, महत्वपूर्ण जो समाचार पत्र अरविंदो घोष से संबंधित वो हैं, वो कौन से हैं? तो धर्म बांग्ला भाषा में, फिर कर्मयोगी इंग्लिश में भी। एक कर्मयोगी कर रहे हैं कौन, एक देखिए एक कर्मवीर का प्रकाशन कर रहे हैं माखनलाल चतुर्वेदी 1920 में, कर्मवीर का। और अरविंद घोष कर रहे हैं धर्म का प्रकाशन, कर्मयोगी का अंग्रेजी में, और वंदे मातरम का 1905 में। वंदे मातरम के बारे में एक और इन्फॉर्मेशन क्या है कि इसके फाउंडर बिपिन चंद्र पाल थे, लेकिन जो इसके एडिटर थे वो अरविंदो घोष थे। इस वजह से अरविंदो घोष का पेपर भी वंदे मातरम माना जाता है 1905 वाला। और फिर सुरेंद्रनाथ बंगाली का पेपर है कौन, सुरेंद्र सुरेंद्रनाथ बनर्जी का पेपर है कौन सा, बंगाली। कौन सा, बंगाली। फिर आते हैं दादा भाई नौरोजी, उनका पेपर कौन सा है, एडवोकेट ऑफ इंडिया और हिंदुस्तानी। कौन सा, एडवोकेट ऑफ इंडिया और हिंदुस्तानी उनका पेपर रहा है। गोपाल कृष्ण गोखले जी का पत्र कौन कौन सा रहा है, सुधाकर रहा है, सुधारक रहा है, हितवाद रहा है 1911 वाला हितवाद, और नेशन, ये गोपाल कृष्ण गोखले के पत्र रहे हैं। फिर हम लोग गोपाल गणेश आगरकर के देखते हैं पत्र। गोपाल गणेश अगर जी जी आगरकर जिनकी बात होती है तिलक के साथ, तिलक तिलक के साथ जिन्होंने तिलक के पहले जिन्होंने मराठा और केसरी का संपादन किया था, उससे जुड़े हुए थे, तो वो गोपाल गणेश आगरकर की बात हो रही है। अंग्रेजी और मराठी साप्ताहिक इन्होंने सुधारक निकाला 1888 में। कब? 1888 में। तो अब इसके बाद हम लोग समाचार पत्र एवं पत्रिकाओं की चर्चा कर चुके हैं, समाचार पत्र एवं पत्रिकाओं की। अब हम डिस्कस करेंगे पुस्तकों को, कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकों को डिस्कस करेंगे। अगर पुस्तकों की बात की जाए तो महात्मा गांधी की महत्वपूर्ण पुस्तक है my experiment with truth, my experiment experiment with truth. यह मूल रूप से गुजराती में लिखी गई थी सत्यना प्रयोगों के नाम से, सत्यना प्रयोगों के नाम से ये मूल रूप से गुजराती में लिखी गई थी माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ नामक पुस्तक। फिर राजेंद्र प्रसाद की बुक है इंडिया डिवाइडेड। कौन सी बुक है? India divided. Hints for self culture, ये किसकी बुक है? ये है लाला हरदयाल की, जो कि गदर आंदोलन के प्रणेता हैं। हिंट्स फॉर सेल्फ कल्चर। फिर अ नेशन इन मेकिंग, शानदार पुस्तक है ये, सुरेंद्रनाथ बनर्जी की, एस एन बनर्जी की अ नेशन इन मेकिंग पुस्तक है।
उसी प्रकार अरविंदो घोष की बुक का नाम है एसेज ऑन गीता, एक किताब ये हो गई, एक हो गई लाइफ डिवाइन और एक हो गई सावित्री। महत्वपूर्ण किताबें हैं सावित्री, लाइफ डिवाइन और एसेज ऑन गीता। अरविंदो घोष की तीन किताबें हो गई। उसके बाद सरोजिनी नायडू जी की किताबें कौन सी महत्वपूर्ण हैं? तो सॉन्ग ऑफ इंडिया, फिर वर्ल्ड ऑफ टाइम और गोल्डन थ्रेशोल्ड, ये इनकी महत्वपूर्ण किताबें हैं सरोजिनी सरोजिनी नायडू जी की song of India, world of time और गोल्डन थ्रेशोल्ड। फिर विजय लक्ष्मी पंडित जी की बात करते हैं, जो नेहरू जी की बहन थी। तो विजय लक्ष्मी पंडित जी ने क्या द स्कोप ऑफ हैप्पीनेस नामक किताब लिखी थी, the scope of happiness. Lovett Fraser की बात की जाए, इनका India under under Curzon and after, ये महत्वपूर्ण किताब है। लोवेट फ्रेजर की किताब है India under Curzon and after. इसके बाद क्या देखा जाए, इंडियन मुसलमान, इंडियन मुसलमान ये किसने लिखा था? ये लिखा था हंटर विलियम ने। इंडियन मुसलमान नामक पुस्तक लिखी थी हंटर विलियम ने। इंडिया अंडर रिपन ये लिखा था डब्ल्यू एस ब्लंट ने। तो डब्ल्यू एस ब्लंट लिखते हैं इंडिया अंडर रिपन और India under Curzon and after लिखते हैं लोवेट फ्रेजर। ये महत्वपूर्ण है। ये जो भी किताबें हैं महत्वपूर्ण किताबें गई हैं, बहुत ज़्यादा नहीं दिया गया है लिस्ट, तो इसको ध्यान रखिएगा। फिर एक काफ़ी शानदार किताब है, मतलब एक दो किताबों की बात हो रही है, एक है मदर इंडिया, एक है अनहैप्पी इंडिया। मदर इंडिया पुस्तक है, इसको लिखा था मिस कैथरीन मेयो ने। इसमें भारतीयों की कटु आलोचना की गई थी, जिसके जवाब में लाला लाजपत राय ने लिखी पुस्तक अनहैप्पी इंडिया। तो मदर इंडिया में जहाँ भारतीय की संस्कृति को ताना मारा गया था, उस प्रकार से कटु आलोचना की गई थी, वहीं अनहैप्पी इंडिया में लाला लाजपत राय ने दिखाया था कि किस प्रकार से ब्रिटिश उस चीज़ के लिए जिम्मेदार हैं जिस चीज़ के लिए भारतीयों की आलोचना की जा रही है। तो ये हो गया। उसके बाद शर्मिष्ठा एवं तथा तिलोत्तमा नामक किताब है, वो लिखा था माइकल मधुसूदन दत्त ने, शर्मिष्ठा तथा तिलोत्तमा। और निबंध निबंधमाला नामक पुस्तक जो है वो विष्णु शास्त्री चिपड़ूलकर लिखे थे, विष्णु शास्त्री चिपड़ूलकर। और ये निबंधमाला की हम लोग चर्चा कर चुके हैं जब हम लोग समाज सुधार आंदोलन की चर्चा कर रहे थे तब। फिर आते हैं बी आर अंबेडकर, उनकी पुस्तक कौन थी? महत्वपूर्ण पुस्तक है the riddles in Hinduism, the riddles in Hinduism. और ये last but not but not the least, ये <clears throat> ताराबाई शिंदे की किताब है, इसको ज़रूर से ज़रूर ध्यान रखिएगा। और शेवंती बाई एम निकम्बे की किताब है, वो दोनों शुरुआती महिला राइटर्स की किताब है हिंद, हिंदुस्तान में, भारत में। तो ताराबाई शिंदे ने लिखा था, जो पूना से बिलोंग करती थी, अठारह सौ बयासी में स्त्री पुरुष तुलना, अठारह सौ बयासी में। और जो शेवंती बाई एम निकम्बे थी, शेवंती बाई एम निकम्बे थी, उनकी बुक थी रत्नाबाई और sketch of Bombay high caste Hindu young wife. Ratnabai a sketch of Bombay high caste Hindu young wife अठारह सौ पंचानवे लिखी गई थी।
ताराबाई शिंदे ने क्या किया कि स्त्री पुरुष तुलना नामक पुस्तक लिखी, अपने अपने अनुभवों से उन्होंने लिखा कि क्या अंतर होता है। और जो शेवंती बाई एम निकम्बे थी, उन्होंने रत्नाबाई नामक मतलब ऐसे वुमेन का जिक्र किया जो कि हाई कास्ट जो उच्च तथा उच्च जातियाँ मानी जाती है हिंदू में, उनकी एक जो अठारह सौ पंचानवे के दौर में या उन्नीसवीं सदी के दौर में एक हाई कास्ट मतलब उच्च जाति के घर में औरतों की क्या स्थिति होती है उसके बारे में एक डिस्कशन है, एक बुक है, एक चर्चा है। तो इस प्रकार हम लोगों ने समाचार समाचार पत्र एवं पत्रिकाओं को कंप्लीट कर लिया है। तो अगले सेशन में हम लोग गवर्नर जनरल एवं वायसराय के बारे में चर्चा करेंगे और उसके बाद PYQ's की अंतिम सीरीज आएगी। उसके बाद आधुनिक भारत से हम लोग निवृत्त हो जाएंगे, फिर अगले किसी सब्जेक्ट की तरफ बढ़ेंगे। और आप अपने कमेंट्स, वैल्यूएबल कमेंट्स दें जिसकी वजह से उसमें कुछ सुधार या कुछ और चीज़ें लाई जा सकें जो आपको उचित लगे। तो नमस्कार।